ग्यान दठाजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि यदि आप सुबह उठे और हम कुछ चीज़ें आपको बता रहे हैं उन्में से कोई भी एक चीज़ें आपको दिख गया तो समझते लिछी है कि आपका अगर बाग सोया भी हुआ है तो सोया भाग्य भी जाग जाता है देखे वैक्ति के सपने और सुबह के समय दिखाई देने वाली चीज़ें बविश्य में घटित होने वाली बातों के और संकेत करती है योतिशास रूम कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे बताया गया है कि वैक्ति के पैसे और अच्छी सुब्दा से जोड़ी कुछ एक्छाएं कब पूरी होनी है ये चीज़ें दिखाई देना संकेत होते है और वैक्ति पर देवी लक्षमी की किरपा होने वाली है साधी सोया हुआ भाग्य भी जागने वाला है जीवन की सारी परिशानियों का अंत हो जाएगा वैक्ति को सपने में पानी, हरी घास, उल्लू दिखाई देना शुबर रहता है इसका अर्थ है कि आप पर देवी लक्षमी की किरपा होने वाली है सुबा के समय गन्ना दिखाई दे तो समझ जाईए कि बविश में धन समन्दी मामलों में सफलता मिलने वाली है इसके अतरी धन कमाने की कई साधन मिल सकते है सुबा उठते ही नजर यदि दूद या दही से भ़े वरतन पर पड़े तो सिग्र ही सुप समाचार मिल सकता है यदि सपने में सफेज साम दिखाई दे सपने में सफेज साम दिखाई देने पर भुष में भी से सुपलब नहीं मिल सकती है सुबा के समय नारियल, शंक, मोर, फंस, फूल यादी चीज़े दिखाई देना भी शुप माना जाता है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए धन्यवाद